Hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी लोग कैसे हैं? I hope आप सभी लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। और आज मैं आपके लिए रिव्यू लेकर आई हूँ एक हेयर ऑयल के बारे में। हेयर ऑयल की मैं बात कर रही हूँ वो है Keo Karpin non sticky hair oil. ये जो ऑयल है वो है enrich with olive oil and natural vitamin E, smooth soft and shiny hair. मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बताऊं इस हेयर ऑयल के साथ, तो वो कुछ इस तरीके का था कि आपके बालों को मैनेजेबल बनाता है, सॉफ्ट बनाता है, स्मूथ बनाता है, शाइनी बनाता है। No doubt it's really work for all things. But thing is कि ये आपके हेयर फॉल में कोई हेल्प नहीं करता, हेयर ग्रोथ में कोई हेल्प नहीं करता है, हेयर को थिक करने में कोई हेल्प नहीं करता, डैमेज हेयर को रिपेयर करने में कोई भी हेल्प नहीं करता है। आपको इसको लगाने के बाद आपके हेयर बहुत अच्छे से सॉफ्ट, शाइनी एंड स्मूथ हो जाएंगे और मैनेजेबल भी हो जाएंगे, फ्रिज फ्री भी हो जाएंगे। जितनी भी ड्राइनेस और फ्रिज की प्रॉब्लम है वो भी पूरी सॉल्व हो जाएगी। बट अगर आप ये सोचें कि आपको इससे हेयर फॉल कम हो जाएगा या फिर आप ये सोचें कि इससे आपके हेयर ग्रोथ अच्छी हो जाएगी, तो ऐसा कुछ भी नहीं होगा। It's just a non sticky hair oil. Hair oil का सब्सटीट्यूट है कि आपको कहीं अर्जेंटली जाना है, आपके हेयर बहुत ज़्यादा ड्राई एंड फ्रिजी हैं, वो कोई हेयर ऑयल चाहिए जिसको आप हल्का सा लगाएं और वो मैनेजेबल हो जाए। बहुत तरीके के सिरम भी आते हैं, हेयर सिरम आते हैं, बॉन के, गार्नियर के, बहुत सारे सिरम्स आते हैं अपने हेयर्स को मैनेजेबल बनाने के लिए। और हेयर केयर का नॉन स्टिक ऑयल भी आता है जो आपके हेयर को मैनेजेबल बनाने के लिए हम यूज़ करते हैं। तो ये उसी टाइप का है। या तो आप सिरम यूज़ कर सकते हैं, अगर आप सिरम थोड़ा सा कॉस्टली पड़ता है, बट ये जो नॉन स्टिकी हेयर ऑयल होते हैं वो थोड़े से अफोर्डेबल रहते हैं सिरम के कंपैरिजन में, और ये सिमिलर ही वर्क करते हैं। जिस तरीके से हेयर सीरम हेयर को मैनेजेबल बनाने में हेल्प करता है वैसे ही और नरिश करता है, वैसे ही ये भी आपके हेयर को मैनेजेबल बनाने में हेल्प करता है और हेयर्स को नरिश भी करता है, because इसमें olive oil and vitamin E है। जितने भी ayurvedic kind of hair oil होते हैं उनमें से तेज स्मेल आती है, उसी जैसी तेज स्मेल इसमें से आती है। अदर इसको यूज़ करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसकी स्मेल थोड़ी सी तेज़ है। ओके, आपके हेयर को perfectly smooth, soft and shiny बनाता है। I just love it. जब भी हेयर मैनेजेबल नहीं होते, बहुत ज़्यादा ड्राई एंड फ्रीजी हो जाते हैं, तब मैं इसको यूज़ करती हूँ। या फिर मैं वीडियो बनाने वाली हूँ, मेरे हेयर बहुत ज़्यादा ड्राई एंड फ्रिजी हो रहे हैं, स्पेशली लोअर एरिया से, तो तब मैं इसको हल्का से चार पांच ड्रॉप लेकर अपने लोअर लेंथ पर लगा लेती हूँ, जिससे हेयर बहुत ही ज़्यादा मैनेजेबल हो जाते हैं। उस हिसाब से मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है, क्योंकि एक तो ये नॉन स्टिकी है, नॉन ग्रेसी है, बालों पे हैवी नहीं लगता है और हेयर्स को बहुत अच्छे से मैनेजेबल भी बना देता है। इसकी जो क्वांटिटी है वो है 200 ml और 200 ml के लिए आपको पे करना रहता है नाइन्टी रुपीज़।
Only ninety rupees, very affordable. Two hundred M L product आपको सिर्फ और सिर्फ नाइन्टी रुपीज़ में मिल जाता है। अगर आप ऑफर में लेते हैं तो आपको और भी कम में मिल जाता है। स्पेशली जिनके हेयर्स बहुत ज़्यादा कर्ली होते हैं, मैनेज करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, तो उनके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है। तीन चार ड्रॉप आपको ऐसे लेनी है, हेयर की लोअर लेंथ के ऊपर अप्लाई कर लेनी है। टेन और ट्वेंटी सेकेंड आपके हेयर्स गुड टू गो हो जाएंगे, प्रॉपरली मैनेज हो जाएंगे। रेटिंग की बात करें तो इसको फाइव में से फाइव रेटिंग देते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। जल्द ही मैं और भी ऐसे ही हेयर ऑयल्स, हेयर पैक्स के ऊपर वीडियो लेकर आने वाली हूँ। आई थिंक या तो वो इससे पहले चले जाएंगे या फिर इसके बाद जाएंगे, बट डेफिनेटली बहुत सारे hair oil, hair packs, hair growth treatments सबके ऊपर वीडियो जल्दी जल्दी आने वाली हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। Till then.
Hit the subscribe button and the bell icon for a daily update and notification.